केवल मंत्री और सांसव यह अगर आधिगारिक दायित्यों का दिर्वहण करने वाले लोग क्या नियम तोड़ने वाले होते हैं तो देश में नियम ही नहीं बनेगा और उनके परिवार अगर उचल रहा है तो नियम तोड़के ही चल रहा है यह प्रिटेंड करना यह मान लेन यह गलब बात है। दूसरी बात कि जिस प्रकार से रोका गया था, गाड़ी के ऊपर स्टैंपिंग करके और शीशे के ऊपर थपथपा करके, यह कोई तरीका नहीं है रोकने का गाड़ी, रोकने का तरीका होता है, हम लोग भी तो जान रहेते हैं दिन से देख रहे हैं, और पर चलान दे देंगे, क्योंकि हम नों नियम का पालन करने वाले लोग है, हमारी माता जी साथ में थी, हमारी बिटिया थी, हमारी पत्नी साथ में थी, सीट बेल्ट लगाए हुए थे दोनों, बहुत दुर भागेपूर ने जब यह बताया जाता है कि सीट बेल्ट लगाने आप लोगों पूछिए हमारी पत्नी उतर करके पूछने के लिए गई तो उसके बाद जो है वह एक कॉंस्टेबल आए और बोले कि क्यों गाड़ी को रखा गया है नहीं आप जाई तो यह पूरा घटना क्रम है और इसमें आप चुकी यह मंत्री महोदे की गाड़ी थी उनक इशू बनाया जा रहा है यह गलत है हम लोग सावान नागरिक है नागरिकों का दाइद तो क्या होता है उजह मालूम है और अगर यह पता नहीं होता तो गाड़ी वहाँ एक मिनट से जादा नहीं रूपती हम लोग ने रोग करके वहाँ पर नियम संगत तरीके से काम करने का प्रयास किया बार-बार आगरे किया उसके मावजूद कोई नहीं चेक करने आया और आज आप घर पर गोलते हैं मीडिया से मालूम चलता है कि भाई यह रूपय का चलान काक दिया गया है तो घर घर पटना में बहुत लोग ऐसे चलने सब के घर आप चलान भेजेंगे त अगर मुझे चलान का कॉपी मिलेगा तो मैं सबसे पहले दिन आले जाओंगा क्यों नहीं जाओंगा हर के हित का रक्षा नहीं होगी और इस प्रकार का वातावरण बनाया जाएगा कि हम लोग कॉपरेट कर रहे हैं और वरी अधिकारी वहां पर हैं वरी अधिकारी किसी को कि दो भीरेट को भेजने पाए हमस्लों के रहे हैं और मीडिया ने ऊगरत रहे हैं कि वराटी आफ वरी फकोत्रव favorite है लेकिन इस तरह से करना इसके पीछे क्या मन्शा है यह नहीं पता हमको विल्कुल टर्लेट क्या ज़रा है क्योंकि नियम कानून हम लोग भी जानते हैं इतना उमर हो गया नियम कानून को मानना अच्छी बात है अभी जो भी चल रहा है वो ट्रैफिक रून को मानना हर आदमी को चाहिए हम लोग भी मानते हैं और जब हमनों हम लोग जा रहेते हैं हुस्पिटर आईजी आए-इम्स हम लोग को जाना था गारी जिस तरह से रोका गया वह गलत था और जब हमनों कि साइड कर लिये साइड करने के बाद ना कोई चेकिंग करने के लिए आ रहा है, ना कुछ 15 मिनट हम लोग वेट किये, लेकिन कोई चेकिंग करने नहीं आया, और अभी कल न्यूस से पता चला कि चलान काट दिया गया है, तो ना चेकिंग हुआ और चलान काटा जा रहा है, यह क्या मतलब है इसका, यह तो परेशा करना हुआ, तो हम लोग रोट पर चलना छोड़ थोड़ी देंगे, आप लोग खुद रुखी थी, जाज कराने के लिए कोई अधिकारी ने, लोग थे, वो लोग जानते हैं, पंदरा मिनट हम लोग इंतजार किये, लेकिन कोई नहीं हम लोग बोले भी, तब मेरी बहु उ अब यहां पर क्या गर्वड़ी कुछ समझ में नहीं आता है, पुर्वाग्रा से ग्रसीत हैं लोग की क्या है पता नहीं।